जय हिंद साथियों। तो चलिए आज मैं आपको बताने वाला हूं कि प्रकाश संश्लेषण का स्थान क्या है। तो इस video में मैं प्रकाश संश्लेषण के स्थान की सारे क्वेश्चन आपको मैं करवा दूंगा, लेकिन इस video को आप लोग फुली वॉच करें। तो चलिए मैं अब शुरू करने वाला हूँ। देखिए अभी जो हमने इस प्रकार की चित्र बनाए हैं, एक पत्ती का फिगर है और पत्ती का फिगर की बाहरी भाग को एपिडर्मिस कहा जाता है। और जब हम पत्ती की बाहरी भाग को निकाल लेते हैं यानी एपिडर्मिस को हम हटा देते हैं तो उस प्रकार के बाद ऐसी रचना दिखाई देते हैं। और इस रचना में ही आज हम समझने वाले हैं कि प्रकाश संश्लेषण किस प्रकार से काम करती है। तो चलिए आप शुरू करते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपने यहाँ देखे हैं, देख रहे हैं कि इस प्रकार की जो आपको छोटा-छोटा पार्ट में दिख रहा है एक खटाल की तरह, इस खटाल को क्या कहते हैं? तो ऐसे समझ जाइए, ये पत्ती की पूरी बाहरी आवरण है, ये पत्ती की बाहरी आवरण है जिसे क्या कहते हैं? एपिडर्मिस कहते हैं। क्या कहते हैं? एपिडर्मिस। जैसे मान लीजिए ये पत्ती है ना, पत्ती के बाहरी भाग को क्या कहते हैं? एपिडर्मिस कहते हैं। लेकिन एपिडर्मिस के ऊपर भी एक आवरण होता है, इस पत्ती के ऊपर एक आवरण होता है, जो आवरण, जो आवरण जो है हाइड्रोफोबिक आवरण होता है, इसे ही क्यूटिकल्स कहा जाता है। इसको क्या कहेंगे? क्यूटिकल्स। अब क्यूटिकल्स का काम क्या होता है? तो आप समझ चुके हैं कि क्यूटिकल जो होता है एक हाइड्रोफोबिक होता है। हाइड्रोफोबिक का मतलब है जैसे कि इस पत्ती के ऊपर आप पानी को डालिएगा तो पत्ते से पानी घर के बाहर नीचा गिर जाता है, इसीलिए ये हाइड्रोफोबिक होता है। तो ये काम कौन करता है? क्यूटिकल करता है। यानी क्यूटिकल कहाँ रहता है? एपिडर्मिस के ऊपर रहता है, जिसे हम ऐसे हाथ से स्पर्श करके इसको स्पर्श करते हैं तो हमें एक मुलायम सा फीलिंग महसूस होता है। तो उसी चीज़ को हम क्यूटिकल कहते हैं। और क्यूटिकल का काम क्या होता है, जैसे कि पत्ती छोटे-छोटे रोगजनक यानी कि छोटे-छोटे जो जीवाणु बैक्टीरिया इस टाइप का जो जीवाणु होता है छोटा-छोटा, जो अति सूक्ष्म होता है जिसे हम नहीं देख सकते हैं, तो वो सब जीवाणु इस पत्ते के ऊपर आते हैं और वही जीवाणु सबको भी नष्ट करने का काम कौन करता है? क्यूटिकल्स करता है। तो क्यूटल, क्यूटिकल्स तो आप समझ चुके होंगे। उसके बाद अब आगे हम चलते हैं। फिर उसके बाद नीचा में आप जो देखते होंगे इस प्रकार से जो है आपका जो छोटा-छोटा भाग दिख रहा है खटाल, जो मतलब इस लाइन में जो भी अब इस लाइन में जितने भी है इस सबको क्या कहते हैं? पेलीसेड पेरेन्काइमा कहते हैं। उसके बाद जो नीचा में जितने भी आपको दिखाई दे रहा है ऐसे इस प्रकार से गोला गोला रंग के, तो इस सबको क्या कहते हैं? स्पंजी पेरेन्काइमा। क्या कहते हैं? स्पंजी पेरेन्काइमा। तो ये स्पंजी प्रे-, स्पंजी पेरेन्काइमा और आपका हो गया पेलिसेड पेरेन्काइमा, ये दोनों में एक विशेष प्रकार की रस होता है जिस रस को कहते हैं क्लोरोप्लास्ट। इसमें एक विशेष प्रकार की रस भरी होती है। जितने भी खटाल हैं ना, इस खटाल में एक विशेष प्रकार की रस भरा होता है और जिस रस को हम क्या कहते हैं? क्लोरोप्लास्ट। यही क्लोरोप्लास्ट में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पूरी होती है। यानी कि प्रकाश क्लोरोप्लास्ट में ही क्लोरोफिल पाया जाता है, जिसको हिंदी में पर्णहरित कहते हैं। वही पर्णहरित के कारण से पत्ती का जो रंग है हरा दिखाई देते हैं। और जितने भी ये छोटा छोटा जो घर आप देखें स्पंजी पेरेन्काइमा, इस स्पंजी पेरेन्काइमा या हो गया आपको पेलिसेड पेरेन्काइमा में करीबन 300 या 300 से अधिक क्लोरोफिल पाया जाता है। 300 या 300 से अधिक क्लोरोफिल पाया जाता है। हर एक मतलब जितने भी इसमें आपको होगा क्लोरोप्लास्ट, मतलब जिसमें भी क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, यानी जितना आपका हो गया पेलिसेंट और पेरेन्काइमा और स्पंजी पेरेन्काइमा जितने भी है उस सब में एक विशेष प्रकार के रस भरा रहता है, जिसको क्या कहते हैं क्लोरोप्लास्ट। और वही क्लोरोप्लास्ट में जो है कम से कम 300 या 300 से अधिक पर्णहरित पाया जाता है, जिसके कारण से पत्ती हरा दिखाई देते हैं। तो चलिए फिर आगे हम अगले video में मिलते हैं।